नमस्कार साथियों, NIOS स्टूडियो में आपका स्वागत है। अब हम बात करें एडमिशन सेशंस की। NIOS में एडमिशन सेशंस साल में दो बार एडमिशन्स होते हैं, जो कि दो सेशंस में होते हैं, लेकिन 24/7 और 365 डेज, मतलब पूरे साल एडमिशन्स होते हैं, किसी भी दिन एडमिशन बंद नहीं होता है, लेकिन एडमिशन सेशंस को दो ब्लॉक्स में डिवाइड किया गया है। आप अगर फॉर्मल स्कूलिंग की बात करेंगे तो फॉर्मल स्कूलिंग में साल में एक बार एडमिशन और एक बार एग्जाम्स होते हैं, लेकिन NIOS में वर्ष में दो ब्लॉक्स में एडमिशन होते हैं और दो ब्लॉक्स में पब्लिक एग्जाम्स होते हैं। अब अगर हम एडमिशन साइकिल को, एडमिशन सेशंस को दो ब्लॉक्स में डिवाइड करते हैं तो हम पहला जो ब्लॉक बोलते हैं ब्लॉक वन, उसकी डेट्स 16 मार्च से लेकर 15 सितंबर तक ब्लॉक वन कहलाया जाता है। 16 मार्च से लेकर 15 सितंबर तक जो शिक्षार्थी इस ब्लॉक में एडमिशन लेते हैं, उनका पहला एग्ज़ाम, पहला पब्लिक एग्ज़ाम उससे अगले वर्ष के अप्रैल या मई के महीने में कंडक्ट होता है। तो जो ब्लॉक वन का एडमिशन सेशन हम बोलते हैं वो हम अप्रैल मई ब्लॉक वन के सेशन से नाम से उसको प्रचलित है वो। तो ब्लॉक वन 16 मार्च से शुरू होता है और 15 सितंबर तक चलता है, लेकिन इसमें भी उन डेट्स को बाइफरकेट किया गया है। जैसे 16 मार्च से 31 जुलाई तक बिना लेट फीस के आप एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन 100% ऑनलाइन है, आपको पोर्टल बताए हैं कि उन पोर्टल्स के थ्रू आप एडमिशन ले सकते हैं। तो ब्लॉक वन की डेट्स में 16 मार्च से 31 जुलाई तक विदाउट लेट फीस आप एडमिशन ले सकते हैं। 1 अगस्त से लेकर 15 अगस्त तक एडमिशन फीस के अलावा आप अगर रजिस्ट्रेशन करते हैं तो दो सौ रुपये का लेट फीस के साथ आप 1 अगस्त से 15 अगस्त तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। 16 अगस्त से 31 अगस्त तक आप एडमिशन फीस के अलावा लेट फीस चार सौ रुपये के साथ आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। किसी कारणवश अगर आप 31 अगस्त तक भी अपना रजिस्ट्रेशन या एडमिशन नहीं करवा पाते हैं NIOS के कोर्सेज में, तो 1 सितंबर से 15 सितंबर तक एडमिशन फ़ीस के अलावा सात सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर से ध्यान देने की बात है कि ब्लॉक वन में जो छात्र छात्राएँ एडमिशन लेते हैं, उनका पहला पब्लिक एग्ज़ाम नेक्स्ट ईयर के अप्रैल मई के महीने में कंडक्ट किया जाता है एनआईओएस द्वारा। इसी तरह ब्लॉक टू की अगर बात करें तो ब्लॉक टू जो कि 16 सितंबर से शुरू होता है जिसका रजिस्ट्रेशन और 15 मार्च तक चलता है 16 सितंबर से 15 मार्च तक के अवधि में जो छात्र छात्राएँ NIOS में कोर्सेज में रजिस्ट्रेशन करते हैं सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी कोर्सेज में, उनका पहला पब्लिक एग्ज़ाम अगले वर्ष के अक्टूबर नवंबर में किया जाता है। उसमें भी 16 सितंबर से 31 जनवरी तक विदाउट लेट फीस आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एक फरवरी से 15 फरवरी तक दो सौ रुपये लेट फीस के साथ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। 16 फरवरी से 28 फरवरी तक आप चार सौ रुपये के साथ रजिस्ट्रेशन लेट फीस कर सकते हैं। एक मार्च से 15 मार्च के बीच में एडमिशन फीस के अलावा रुपये सात सौ आप लेट फीस के रूप में देकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक बिंदु पर थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और देना चाहेंगे। जो हमारी एडमिशन फीस है तो उन एडमिशन फीस से ज़्यादा और कोई भी फीस NIOS में आपको एडमिशन के टाइम पे नहीं देनी होती है। धन्यवाद।